Good morning class 4, today we will understand math chapter 9 तो कलम ने क्या addition देखे थे, अब हम subtraction देखेंगे, ठीक है? Substract the following, हमें ये subtract करने हैं, कुछ fractions दिये हैं, ठीक है? 2 upon 3 minus 1 upon 3, ठीक है? सबसे पहले हम question में क्या देखेंगे? उसका denominator, ठीक है? numerator तो same नहीं है, लेकिन denominator क्या है? सेम है, जब denominator सेम होते हैं, तो हम denominator को ऐसे के ऐसी लिखते हैं, ठीक है? जैसा वो होता है, जिसे 3 है denominator दोनों का, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? 3 लिखेंगे, ठीक है? और उपर वाले में क्या करेंगे? 2, बीच में minus है, तो 2 minus 1, ठीक है? 2 minus 1, ठीक है? समझा गया कैसे करना है उसके बाद दिखेंगे 6 upon 7 minus 3 upon 7 ठीक है अब क्या इसमें भी देखो denominator सेम है तो हम उसे ऐसे के ऐसा ही same to same लिखेंगे और 6 minus 3 यानि कि numerator को हम minus करेंगे ठीक है 6 minus 3 upon 7 और minus करने के बाद क्या जाएगा 3 upon 7 ठीक है इसी तरह सबके numerator सेम है देखिए तो आप सभी questions को इसी तरह solve करेंगे अपनी notebook में ठीक है